Hello everyone, welcome to Electrical Engineering M C Qs. अभी भी रिसेंटली D F C C I L ने दो हज़ार तेईस के लिए एक नई वैकेंसी जारी कर दी गई। उसके एग्जामिनेशन की जो फॉर्म फिलअप की जो डेट्स है अभी भी आपके पास काफ़ी अच्छे पंद्रह दिन बचे हुए, ठीक है, पंद्रह से बीस दिन तक आपके पास समय है जिसको आप फॉर्म फिलअप कर सकते हो गाइस। इसमें D F C C I L ने इस साल में काफ़ी बड़ा बदलाव कर दिया गाइस सी बी टी वन को लाके, ठीक है। अभी तक के हमारे पास में सिर्फ एक टेस्ट हुआ करती थी, उसके बाद मेडिकल टेस्ट और उसके बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। लेकिन इस साल से जो नया पैटर्न आ चुका है सी बी टी वन, और उसको क्लियर करने के बाद सी बी टी टू में जाओगे तो ये क्या होने वाला है इसके बारे में कंप्लीटली मैं आपको इन्फॉर्मेशन बताने वाला हूँ। आज के इस अपडेट में मैं आपको इलेक्ट्रिकल एग्जीक्यूटिव और Junior Executive के एग्जामिनेशन के लिए जितने भी एस्पिरेंट्स प्रिपेयर करें उनके लिए सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। पैटर्न हम लोग डिस्कस करेंगे, सिलेबस में क्या पढ़ना है, कट ऑफ क्या रहने वाला है, स्ट्रेटेजी क्या है, ये सारी चीज़ें बताऊंगा। कंप्लीट आपका स्टार्ट टू एंड तक सोल्यूशन मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, including C B T one. So guys, जब भी हम लोग इस सेशन को स्टार्ट करते हैं सभी जानकारी आपको दूंगा इस सेशन में, अच्छी तरीके से आपको सुनना होगा and to end. Okay okay अब देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ। यहाँ पे हमने दो हज़ार इक्कीस का जो कट ऑफ था गाइस, ठीक है, यहाँ पे दो पोस्ट है इलेक्ट्रिकल के लिए, एग्जीक्यूटिव के लिए, ठीक है, और हमारे पास में Junior Executive के लिए, ठीक है, थर्टी और ट्वेंटी फोर ऐसे पोस्ट है। एग्जीक्यूटिव की बात करते हैं हम लोग तो उसमें हमारे पास में जो दो हज़ार इक्कीस का कट ऑफ था, हालांकि अगर आपको प्रीवियस का भी चाहिए होगा तो वो भी हम लोग देख सकते हैं, लेकिन अभी तो हमें सबसे पहले उसका आ, कुछ काम नहीं रहेगा। यहाँ पे दो हज़ार इक्कीस में ही जो हमारे पास कट ऑफ था वो हम लोग एक बार जान लेंगे, ठीक है। एक सौ बीस क्वेश्चन, एक सौ बीस मार्क्स में से अभी हम लोग अनरिजर्व की बात करते हैं तो एक सौ पाँच पॉइंट पाँच या हाईएस्ट मार्क्स है, और जो लोवेस्ट कट ऑफ है वो हमारा एक सौ तीन था, ठीक है। ई डब्ल्यू एस की हम लोग बात करते हैं तो एक सौ एक हमारे पास में one hundred one point twenty five cut off था, ठीक है। ओ बी सी की बात करते हैं तो सेम हमारे पास कट ऑफ देखने को मिला। स्केड्यूल कास्ट के लिए ninety eight point two five था, स्केड्यूल ट्राइब के लिए ninety six point two five था, पर्सन विद डिसेबिलिटी के लिए एटी फोर पॉइंट फाइव था और एक्स सर्विसमैन के लिए सेवेंटी वन फाइव। ये हमारा कट ऑफ रह चुका है दो हज़ार इक्कीस का। ये रिसेंट की एग्जामिनेशन हुई थी, ठीक है। और आपको ये भी जान के आ, ये भी जानना होगा कि अगर आप एग्जीक्यूटिव के लिए तैयारी करें तो इसका सैलरी स्केल कितना रहेगा, तीस हज़ार से लेकर एक लाख बीस हज़ार एक लाख बीस हज़ार तक के बीच में आपका सैलरी स्केल यहाँ पे रहने वाला है। ओके ओके ये तो हो गया अभी हमारे एग्जीक्यूटिव के लिए कट ऑफ। ओके, आप एक बार ये वैल्यूज ध्यान में रख लीजिएगा। इसके बाद में D F C C I L में Junior Executive के लिए जो पोस्ट आ चुकी है, ठीक है, उसका जो दो हज़ार इक्कीस का कट ऑफ था वो भी हमने बता दिया। जिस जैसे हम लोग सबसे पहले लोएस्ट कट ऑफ की बात करते हैं, ठीक है, अनरिजर्व के लिए था sixty point two five, E W S के लिए था fifty five point five, O B C के लिए था fifty eight point two five, schedule caste के लिए था पचपन, ठीक है, स्केड्यूल ट्राइब के लिए था fifty point two five, ex serviceman के लिए था thirty six point seven five और पर्सन विद डिसेबिलिटी के लिए था फोर्टी पॉइंट फाइव। ये तो रह चुका हमारा कट ऑफ। इसका जो सैलरी स्केल रहेगा वो पच्चीस हज़ार के बीच से पच्चीस हज़ार से लेके सिक्सटी एट थाउजेंड के बीच में हमारा रहने वाला है। ओके, ये अभी हमने कट ऑफ देख लिया। इसके बाद में अभी आपको एक छोटी से छोटी चीज़ें बताने वाला हूँ ये किस तरीके से आपका C B T one C B T two के बारे में हम लोग प्रिपेयर करना है, ये क्या क्या आपका चीज़ें आपको इंपॉर्टेंट है वो जाननी होगी, ठीक है। काफ़ी दिनों पहले हमने जिस तरीके से आप देख रहे होगे कि आपको दो प्लेलिस्ट आपको दिखाई दे रहे होंगे, टेक्निकल की भी इलेक्ट्रिकल की और नॉन टेक्निकल के इलेक्ट्रिकल की। आ, ओके, नॉन टेक्निकल के सभी के लिए हालांकि एप्लीकेबल है। तो आप देख सकते हो हमने जो प्रीवियसली आपको अच्छी तरीके से सेशंस प्रोवाइड किया थे, यहाँ पे जो दो प्लेलिस्ट है D F C C I L executive electrical के लिए और D F C C I L non technical के लिए, ये दोनों भी प्लेलिस्ट की जो लिंक है गाइस आपको हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया। अगर आप जैसे आप देख सकते हो अगस्त में आपका सी बी टी वन है, ठीक है, और दिसंबर में आपका सी बी टी टू का एग्जामिनेशन है, ठीक है। अभी से अगर आप इसको टारगेट कर रहे हो गाइस तो थरोली आपको प्रिपेयर करना होगा क्योंकि कॉम्पिटिशन काफी ज़्यादा रहने वाला है। ओके, अब इसके लिए अगर हम लोग D F C C I L के Executive के लिए बात करते हैं और नॉन टेक्निकल की बात करते हैं, इसके प्लेलिस्ट को आपको फॉलो करना है, इसी को हम लोग अपडेट करके, ठीक है, इसी को हम लोग अपडेट करके जो नए सेशंस रहेंगे, ठीक है, जो नए सेशंस रहेंगे, पी वाई क्यूज जो हमारा पैटर्न रहेगा, इंपॉर्टेंट सेशंस चाहे वो टेक्निकल के रहो नॉन टेक्निकल के रहो, वो हमारे कंटिन्यू रहेंगे। इसके साथ आपको एक फ़ायदा मिलेगा कि आपको जो इंपॉर्टेंट सेशंस हमने प्रीवियसली प्रोवाइड किए थे वो आपके देखने को मिलेंगे, ठीक है, चाहे वो टेक्निकल के हो चाहे वो नॉन टेक्निकल के हो, और उसी के साथ हम लोग नए सेशंस को भी डिस्कस करेंगे। ये तो बात हो चुकी है, अभी हम लोग किस तरीके से सेशंस को स्टार्ट कर सकते हैं। अभी रही बात दो हज़ार इक्कीस के प्लेलिस्ट की, जो कि जो दो हज़ार इक्कीस में क्वेश्चन पेपर हुआ था वो भी हम लोग आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड करा देंगे जल्दी से जल्दी आज या कल के अंदर। ओके, सो that आप उसमें देख सकते हो कि किस तरीके से क्वेश्चन पूछे गए। सी बी टी टू के हम लोग बात करते हैं इनिशियली, फिर मैं आपको सी बी टी वन का कंप्लीट रोड मैप बताऊंगा, क्योंकि आपको गाइस सी बी टी वन ये क्लियर करना इतना इंपॉर्टेंट है, चाहे जितना आप सी बी टी टू के लिए पढ़ लो, ठीक है, वो भी मैं कंप्लीट स्ट्रेटेजी भी बताने वाला हूँ किस तरीके से। अगर हम लोग सी बी टी टू की बात करते हैं Executive इलेक्ट्रिकल के लिए, ठीक है, जिसका पोस्ट कोड है ट्वेल्व, जिसमें पार्ट वन, अभी देखिए ये क्या था पहले पिछले साल ये जो था ये सेम एक ही आपका पेपर हुआ करता था, ठीक है, जिसमें चौबीस क्वेश्चन और छियानवे क्वेश्चन का एक ही पेपर था। लेकिन अभी उन्होंने इसको सी बी टी टू करते हुए, ठीक है, ये जो हमारा पेपर का पैटर्न है इसको हमने इसको D F C C I L ने सी बी टी टू करा दिया और इसके पहले एक सी बी टी वन का एक नया इंट्रोडक्शन करा दिया। अब देखिए सेम पैटर्न है, ठीक है, जो हमारे पास सी बी टी वन में हुआ करता था अभी वो सी बी टी टू हो चुका है। चौबीस क्वेश्चन रहने वाले, इसमें भी नॉन टेक्निकल है, general knowledge, aptitude, reasoning etcetera. उसमें छियानवे क्वेश्चन में हमारे पास जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है इसके सब पॉइंट्स भी मैं आपको बताऊंगा, ऐप पे आपका सिलेबस अपडेट हो जाएगा। पावर ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन ये इंपॉर्टेंट है। Then हमारे पास circuit analysis and control system, machines का आपको टॉपिक है, electronics, measurement and rest etcetera. अब देखिए रेस्ट एटसेट्रा ये काफ़ी धोखादायक होता है, मैं आपको बता दूं काफ़ी चीज़ खतरनाक होती है। रेस्ट एटसेट्रा मतलब होता है कि जो छोटे छोटे टॉपिक्स होते हैं वो भी हमें पता नहीं रहते कि कौन से कौन से टॉपिक पूछ जाएंगे। इसीलिए हम लोग सबसे पहले दो हज़ार इक्कीस का जो पेपर है उसको हम लोग एनालाइज करेंगे एक से दो दिनों के अंदर, और जो नए टॉपिक्स है जो रेस्ट एटसेट्रा इन अलग अलग टॉपिक से पूछे गए, मान लो जो हमारे पास में सिलेबस में मेंशन भी नहीं किया गया और वहां से भी क्वेश्चन पूछ ले, उस टॉपिक को उस सिलेबस को हम लोग पढ़ेंगे गाइस, ठीक है। जिसमें कारण क्या होगा कि जो आपको अलग से जो सेपरेट टॉपिक्स आते हैं वो भी आपके प्रिपरेशन हो जाएंगे। हालांकि जो काफ़ी कॉमन से टॉपिक है हम लोग प्रिपेयर करते हैं रेगुलर यूट्यूब सेशन के माध्यम से और कोर्सेज के माध्यम से, वो तो हम लोग कवर करेंगे। अब अभी हमारे पास बात आती है Junior Executive इलेक्ट्रिकल के लिए, जिसका पोस्ट कोड है ट्वेंटी वन। इसमें क्या होता है कि जो आपका नॉन टेक्निकल है इसका काफी ज्यादा वेटेज होता है। ये बात ध्यान में रख लीजिए, जो भी Junior Executive के लिए तैयारी करे इसमें साठ क्वेश्चन जो है आधा fifty percent general knowledge, numerical ability, general aptitude, reasoning और जनरल साइंस एटसेट्रा के ऊपर साठ क्वेश्चन बनते हैं। और साठ क्वेश्चन जो है आपको इलेक्ट्रिकल सर्किट्स एंड फील्ड हो गया, सिग्नल्स एंड सिस्टम्स है, ठीक है, सिग्नल्स इनको दे दिया गया, इलेक्ट्रिकल मशीन्स है, पावर सिस्टम है, कंट्रोल सिस्टम भी यहाँ पे पूछा गया है, electrical and electrical electronic measurement है, इसमें एनालॉग एंड डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स भी दे दिया गया, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड ड्राइव्स, ये सारी चीज़ें Junior Executive के पोस्ट के लिए दे दिए गए, ठीक है। आप देख सकते हो, इसलिए आपको ये इनको दोनों टॉपिक्स को, ठीक है, दोनों पोस्ट के लिए ये जो टेक्निकल सिलेबस है जानना इंपॉर्टेंट है। अब इसमें क्या कौन से कौन से सब पॉइंट्स पढ़ने हैं, इसका सिलेबस मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, ऐप पे हो जाएगा। अब देखिए सीबीटी टू के लिए तो आप तैयारी कर लोगे, दिसंबर में इसका एग्जामिनेशन होने वाला है। नेक्स्ट मंथ से मैं आपको एक पोल कंडक्ट करा रहा हूँ, ठीक है। आप जो फुल टेक्निकल कोर्स इसका और इसका रोड मैप का जो है, ठीक है, मान लो पूरे तीन महीने की स्ट्रेटेजी, तीन से चार महीने की स्ट्रेटेजी आपको मैं प्रोवाइड कराने वाला हूँ। इसके लिए हम लोग जो नया एक इनिशिएटिव शुरू कर रहे हैं, एक नया कोर्स हम लोग लॉन्च करेंगे, तो उसके लिए तीन महीने आपके लिए मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, जून, जुलाई या फिर अगस्त। अभी आपको ही हमें बताना होगा क्योंकि इसका दिसंबर में एग्जामिनेशन है, अगस्त के बाद तो हम लोग प्रिपेयर करना नहीं शुरू करेंगे क्योंकि हमारे पास काफ़ी समय चाहिए रहता है। गाइस अगर आप डेडिकेटेड हो इस DFCCIL के एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा कि हमारा जो नया कोर्स है जून से शुरुआत करें, जुलाई से शुरुआत करें या फिर अगस्त से शुरुआत करेंगे। शुरुआत करना मतलब हमें हम लोग पूरा रोड मैप बताएंगे, रोड मैप में क्या रहेगा, ठीक है, किस तरीके से मॉक टेस्ट देनी है, ठीक है, किस तरीके से आपके टॉपिक्स को प्रिपेयर करना है, कौन से कौन से टॉपिक को कितना इंपॉर्टेंस देना है, कौन से कौन से टॉपिक को रिवाइज करना है, ये सारी चीज़ें रोड मैप के माध्यम से हम लोग बताएंगे। अगर आप कहते हो कि सर ये जून से शुरुआत कीजिएगा तो हम लोग जून से ही आपका पूरा रोड मैप आपका हम लोग बना लेंगे और उसी के साथ आपको मैं पूरी प्लानिंग बताऊंगा, ठीक है। तो आप आपके कन्वीनियंस के हिसाब से बता सकते हो। अब देखिए हमने तीन डेट्स, तीन मंथ्स की डेट्स क्यों दी, क्योंकि क्योंकि आपको सीबीटी वन के लिए प्रिपेयर करना है गाइस। मैं आपको बताता हूँ, अगर आपका सीबीटी वन क्लियर नहीं होता है तो सीबीटी टू के चाहे जितनी पढ़ाई कर लो, टेक्निकल की पढ़ाई कर दो। और अभी अभी रिसेंटली दो हज़ार बाईस में काफ़ी सारे एस्पिरेंट्स का हमें फ़ोन आए जिनका सिर्फ सिलेक्शन इसलिए नहीं हुआ कि उनके क्योंकि उन्होंने नॉन टेक्निकल के लिए प्रिपेयर नहीं किया। इसीलिए मैं आपको एक अपडेट बताना चाहता हूँ, यहाँ पे आपको कुछ थंबनेल दिखाई दे रहा होगा। रिसेंटली हमने कल ही हमारे नॉन टेक्निकल चैनल पर एक thousand plus super M C के कोर्स का, इसके साथ हमने कोर्स लॉन्चिंग भी किया और स्ट्रेटेजी भी बताई कि किस तरीके से सीबीटी वन को क्रैक करना है ताकि जाके सो that आप जाके आप सीबीटी टू को प्रिपेयर कर सको, सीबीटी टू को अटेम्प्ट कर सको, ठीक है। तो इसका how to crack वाला स्ट्रेटेजी है, अगर आपने वीडियो नहीं देखा होगा तो उसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा या फिर टेलीग्राम चैनल पर भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स के अंदर जो लिंक दूंगा वहां से आप इसको जाके देख सकते हो। अब देखिए आते हम लोग सबसे इंपॉर्टेंट हमारे पैटर्न की ओर, वो है हमारा DFCCIL का examination pattern CBT one के लिए, ठीक है। सीबीटी वन के लिए हमारे पास इतना पैटर्न है और ये जो सीबीटी वन का पैटर्न है आप देख सकते हो सिलेक्शन प्रोसेस में ये कॉमन है हमारे एग्जीक्यूटिव इलेक्ट्रिकल के लिए और Junior Executive Electrical के लिए, सीबीटी वन और सीबीटी टू दोनों के लिए कॉमन है, ओके। तो सीबीटी वन में क्या टॉपिक्स है आपको, मैथमेटिक्स है, न्यूमेरिकल एबिलिटी है, जनरल अवेयरनेस है, साइंस है, logical reasoning and general intelligence, knowledge about railway D F C C I L total, ठीक है। तो देखिए गाइस ये सौ मार्क के क्वेश्चन, ठीक है, और यहाँ पे मिनिमम मार्क्स हमारे पास हंड्रेड है, नब्बे मिनट का समय है। तो आप अगर आप इसको अंडर एस्टिमेट करते हुए चलोगे सीबीटी वन को कि हम लोग सीबीटी वन टाइम पे पढ़ के इसको क्लियर कर लेंगे और अभी से आप टेक्निकल का पढ़ाई शुरू करोगे तो मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ आपका इसका कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा हाई जाता है, ठीक है, क्योंकि काफ़ी पैटर्न जो है हमारा एस्पिरेंट जो है अभी से प्रिपेयर करना शुरू कर देते हैं और इसमें नेगेटिव मार्किंग भी बताया गया। और अगर आप सीबीटी वन को क्लियर नहीं करते हो तो चाहे जितना पढ़ लो सीबीटी टू नहीं निकलने वाला, इसलिए सीबीटी वन से अभी से शुरुआत करने के लिए हमने कुछ इंपॉर्टेंट कोर्सेज और हमने आपके लिए मॉक टेस्ट लॉन्च करा दिए गए, ठीक है। अभी हम लोग कौन से कौन से टॉपिक्स को पढ़ना है मैं गो थ्रू करा देता हूँ। सीबीटी वन में थर्टी क्वेश्चन रहेंगे आपको मैथमेटिक्स में। इसका जो कंप्लीट इंडेक्स है, डिटेल इंडेक्स है, डिटेल कौन से कौन से टॉपिक है आप यहाँ पे देख सकते हो चार्ट के अंदर। उसके बाद में आता है हमारे पास में जनरल अवेयरनेस, जिसमें पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाएंगे सीबीटी वन में। तो कौन से कौन से टॉपिक आपको इंपॉर्टेंट है प्रिपेयर करने हैं और ये हमने आपको पढ़ाने वाला है, ये आप देख सकते हो। नेक्स्ट आता है हमारे पास में जनरल साइंस, जिसमें पंद्रह क्वेश्चन है। इसमें physics, chemistry, bio, environment and ecology, miscellaneous topics आपको क्वेश्चंस पढ़ने रहेंगे, ओके। उसके बाद में जो लॉजिकल रीजनिंग भी है, उसके अंदर भी आपको क्वेश्चन हालांकि काफ़ी इजी लग रहे होंगे एस एस सी जे ई का पैटर्न, लेकिन क्वेश्चंस जो है काफ़ी ट्रिकी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं गाइस, तो आपको इसके लिए प्रिपेयर करना होगा। तीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ऐसे मिलाते हुए कंप्लीट सौ क्वेश्चन बनते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करते हैं तो दस क्वेश्चन जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप स्कोर कर सकते हो टेन ऑन टेन मार्क्स, ठीक है, इस D F C C L knowledge से, जिसमें हमारे पास रेलवे हिस्ट्री आता है, करंट न्यूज जो आता है D F C C L से या फिर इंडियन रेलवे से, और रेलवे का जो नॉलेज होता है स्टैटिक नॉलेज, ठीक है, या फिर करंट नॉलेज, वहां से आपको क्वेश्चन बनेंगे। ऐसा जाके आपका कंप्लीट सी बी टी वन का, ठीक है, कंप्लीट सी बी टी वन का प्रिपरेशन होगा। इसके बाद ही अगर आप इसका मिनिमम थ्रेशोल्ड लाते हो, अब देखिए ऐसा नहीं कि आपको चालीस परसेंट लाना है, पैंतालीस परसेंट लाना है, उतना आप लोग क्लियर कर लोगे तो हो जाएगा, नहीं, ये गलत फहमी नहीं है गाइस। इसका भी एक रेशियो बताया गया है जो उसी दिन मैंने आपको बताया था, कुछ ही सिलेक्टेड बच्चों को लिया जाएगा। अगर मान लो सौ स्टूडेंट्स है और सौ स्टूडेंट्स ने ही हमारा चालीस परसेंट के ऊपर ला लिया तो ये सारे बच्चे इन हो जाएंगे सीबीटी टू के लिए, ऐसा नहीं है। इसमें गाइस इसका आपका जो पोस्ट है, पोस्ट के अकॉर्डिंगली एक रेशियो डिसाइड किया गया है और उसी के अकॉर्डिंगली उतने ही बच्चे सिलेक्ट किए जाएंगे जो टॉप टॉप स्कोर करेंगे सीबीटी वन में, ठीक है। तो ये आपको प्रिपेयर करना जरूरी है। इसका जो क्लास शेड्यूल है गाइस आपको बताने जा रहा हूँ किस तरीके से आपका नब्बे दिन का हमारा कोर्स है नॉन टेक्निकल का, आप देख सकते हो। टेक्निकल में आपको एक से पंद्रह जून के अंदर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में जो लॉजिकल रीजनिंग सोलह से तीस जून के बीच में, जनरल अवेयरनेस हमारा जून मंथ में इंटरमिटेंटली सारे सेशंस हो जाएंगे, जनरल साइंस और DFCCIL के भी एक से पंद्रह जुलाई के अंदर हो जाएंगे। इसके बाद हमारे पास में जो नेक्स्ट हमारा रोड मैप रहेगा, इसके बाद हम लोग मॉक टेस्ट को अटेम्प्ट करेंगे अच्छी तरीके से, मॉक टेस्ट भी आपका अपलोड हो जाएगा। और इस कंप्लीटली शेड्यूल को सीबीटी वन को अच्छी तरीके से प्रिपेयर करना शुरू कर दीजिएगा अभी से। इसके लिए हमने एक DFCCIL का thousand plus super M C Q course हमने लॉन्च करा दिए गए, तो सो that आपकी कंप्लीट प्रिपरेशन, ठीक है, सीबीटी वन और जो स्टूडेंट्स के लिए जो Junior Executive के लिए तैयारी करें उनको सीबीटी टू में तो फिफ्टी परसेंट सिलेबस है, आप देख सकते हो सिक्सटी क्वेश्चन, ठीक है, जो कि फिफ्टी परसेंट से आपको एज it is आपको प्रिपेयर करना रहेगा, ठीक है। सो that आपको एक कोर्स ज्वाइन करते हैं तो सीबीटी वन के लिए आपका क्लियर हो जाएगा और सीबीटी टू में भी आपका फिफ्टी परसेंट Junior Executive के लिए और ट्वेंटी फोर क्वेश्चन जो है आपको एग्जीक्यूटिव के लिए आपको मिल जाएगा इन सारे टॉपिक्स से, ये जो चार टॉपिक्स हमने बताया, ठीक है, यहाँ से, ठीक है। तो आप इसको ज्वाइन करिएगा और स्पेशल न्यूज सुनिएगा गाइस, इसका सीबीटी वन का जो मॉक टेस्ट है, आप चाहे जितना आप पढ़ लो, सीबीटी वन मॉक टेस्ट आपको देना ही पड़ेगा सो that आपकी प्रिपरेशन अच्छी हो सके। तो सीबीटी वन जो मॉक टेस्ट है नॉन टेक्निकल की कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिलने वाली है। कैसे फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाली है? इसकी ओरिजिनल एम आर पी है वन फोर्टी नाइन, अगर आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो, जिसका हमने ओरिजिनल एम आर पी जो है वो ट्रिपल नाइन है, नौ सौ निन्यानवे है, आप इसके लिए सुपर सिक्सटी इस कूपन कोड को लगाइएगा, इस आपको फ्लैट सिक्सटी परसेंट ऑफ मिल जाएगा, ठीक है। और ये जो कोर्स कहाँ पे अवेलेबल है, हमारे COACHIFY के एप्लीकेशन के ऊपर, आपको ये डाउनलोड कर लेना होगा। और इसी के साथ मैं आपको बताने वाला स्पेशल न्यूज़, अगर आप इसको ज्वाइन कर लेते हो तो हम लोग सी बी टी टू के लिए सी बी टी टू के लिए इलेक्ट्रिकल के लिए जो भी कोर्सेज आएंगे या फिर इसकी मॉक टेस्ट आएंगे, उनको आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट दिया जाएगा, जितने भी बच्चे जितने भी स्टूडेंट्स इस कोर्स को ज्वाइन करेंगे। साथ साथ आपको मैंने बताया पहले सौ स्टूडेंट्स को, ठीक है, पहले। और हाँ, ये जो मॉक टेस्ट रहने वाले, ऐसा नहीं कि आपको सिर्फ टॉपिक वाइज रहेंगे, ये फुल लेंथ मॉक टेस्ट रहने वाले, जैसा आपको सी बी टी वन में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे उसी को ये पूरा पेपर पैटर्न फॉलो होगा और उसी के साथ आपकी मॉक टेस्ट दिए जाएंगे। पाँच से दस मॉक टेस्ट रहने वाले इसके अंदर। और जो पहले सौ स्टूडेंट्स होंगे उनको completely one forty nine rupees का जो मॉक टेस्ट है आपको फ्री में मिलेगा। किस तरीके से मैं आपको बता दूँ, देखिए अगर आप इस कोर्स को आज ज्वाइन कर ले तो काफ़ी कम सीट्स हालांकि अवेलेबल है, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स भी हमें मिल रहा है इसके लिए, ठीक है। ये थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ के कोर्स को अगर आप अभी इनिशियली ज्वाइन कर ले तो सी बी टी वन और सी बी टी टू के लिए नॉन टेक्निकल की आपकी प्रिपरेशन हो जाएगी, सो that आप जब भी उसके मॉक टेस्ट देने की कोशिश करोगे तो आपको उसको वन फोर्टी नाइन रुपीज़ आपको यहाँ पे पे करना पड़ेगा। लेकिन इसको भी अगर आपको स्किप करना है, ये आपको फ्री चाहिए, फ्री में चाहिए होगा तो फर्स्ट हंड्रेड स्टूडेंट में आइएगा, इस कोर्स को ज्वाइन कीजिएगा हमारे non technical super M C Q course को, सो that आपको आने वाले सी बी टी टू के लिए भी आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा और आपके फ्री में एक सी बी टी वन की मॉक टेस्ट मिल जाएगी, ठीक है। ये आप सोचिएगा थ्री नाइनटी नाइन रुपीज़ में आपकी मॉक टेस्ट के साथ कोर्स के साथ भी प्रिपेयर हो रहा है। आप सोच सकते हो कि कंप्लीट आपको सिलेबस पढ़ाया जा रहा है वन बाय वन सारी चीज़ों को लेकर, ठीक है। तो आपको टॉप हंड्रेड में आना है, इसके लिए सबसे पहले आप इनिशियली वीडियो जैसे क्लोज होता है हमारा खत्म हो जाता है, उसी के बाद आपको डाउनलोड करके अगर आपके पास होगा तो आप उसको ज्वाइन कीजिएगा। सुपर सिक्सटी ये कूपन कोड है और अगर आप हंड्रेड को क्रॉस कर देते हैं तो हमारे पास सुपर ट्वेंटी फाइव ये कूपन कोड पे वन फोर्टी नाइन रुपीज़ में भी आप मॉक टेस्ट आगे चल के ले सकते हो। बट मैं चाहता हूँ कि जो भी बच्चे दिसंबर के ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के लिए dfccil के लिए टारगेट कर रहे हैं, उन्होंने इसको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, अच्छी तरीके से आपकी पढ़ाई कर लेनी है, ठीक है। यहाँ पे मैंने आपको कूपन कोड बता दिया सुपर सिक्सटी, दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसके अलावा भी अगर आपको कोई क्वेरी होती तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, ठीक है, ओके। और साथ ही साथ आपके जो सी बी टी टू का जो हमने ऑलरेडी बताया इलेक्ट्रिकल का, उसका हम लोग कब से शुरुआत करें ये भी आप मुझे बता दीजिएगा। तीन महीने ऑप्शन बताए, जून जुलाई और अगस्त, ठीक है। अगर आप जून जुलाई से अगर आप भी स्टार्ट करते हैं तो काफ़ी अच्छी तरीके से आपके टॉपिक्स प्रिपेयर हो जाएंगे और आपको प्लेलिस्ट दोनों भी फॉलो करनी है। और कुछ ही दिनों में हम अंदर हम लोग पी वाई क्यूज़ को आपको प्रोवाइड करने वाले हैं। इनफैक्ट आज से और कल से हमारे P Y Qs P Y Q के सीरीज शुरुआत हो जाएंगी। इससे हम लोग ये एनालाइज करेंगे कि क्या क्या क्वेश्चन बनेंगे और साथ ही साथ अब जैसे जून से अब इसका कोर्स का स्टार्टिंग होगी, नब्बे दिनों के अंदर ही आपका सी बी टी वन का भी अच्छे तरीके से प्रिपेयर होगा। फिर हम लोग मॉक टेस्ट भी दे देंगे सो that आपका अच्छी तरीके से प्रिपेयर होगा। तो आप सोच सकते हो काफ़ी अच्छी तरीके से हमारा आपके लिए प्लानिंग करके आए, इसका डेफिनेटली फायदा लीजिएगा। जितने भी डेडिकेटेड, मैं ये चाहता हूँ कि जो डेडिकेटेड एस्पिरेंट्स है, जिनको चाहते हैं कि इस टेक्निकल के एग्जामिनेशन को क्लियर करें, उन्होंने डेफिनेटली ज्वाइन करना है। गाइस I hope आपको एक काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट समझ में आएगी। हमारे चैनल COACHIFY और Electrical Engineering MCQs को यहाँ पे आप क्लिक करके सब्सक्राइब कीजिएगा। गाइस TELEGRAM Channel को ज्वाइन करना मत भूलिएगा, सो that important update हम लोग टाइम टू टाइम आपके साथ शेयर करते रहे। कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। प्रीवियस dfccil के सेशन देखने के लिए यहाँ पे आप क्लिक करके देख सकते हो। So thank you for watching this session guys, मिलते हैं अभी हमारे नेक्स्ट सेशन में जल्दी से जल्दी।